सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो अपलोड होती है इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नमस्कार, रितु किचन कॉर्नर में आपका स्वागत है। और आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और खस्ता gujiya, Mawa gujiya, जो आज हम बना रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी है और एक बार आप मेरे बनाए तरीके से बनाएंगे तो आपको ये Recipe बहुत पसंद आएगी और बहुत ही जल्दी झटपट तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ एक कढ़ाई ली है, गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। इसके बाद में अब हम यहाँ पर Mawa लेंगे। Mawa हमने एक कप लिया है। इसे हम थोड़ा सा पहले गर्म कर लेते हैं, ये सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद ही हम इसमें अन्य सामग्रियाँ हैं उन्हें भी मिला देंगे। Mawa हमने गाय के दूध का ही लिया है, इसलिए थोड़ा सा पीले रंग का है। हमें ये सॉफ्ट करना है और गैस की फ्लेम को आप मीडियम रखें, हाई फ्लेम बिल्कुल भी ना रखें, नहीं तो ये जल जाएगा। और आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। Recipe पसंद आने पर। Mawa धीरे धीरे सॉफ्ट हो रहा है और वीडियो को आप स्किप ना करें, कोई भी स्टेप अगर छूटेगा तो आपकी Recipe ख़राब हो सकती है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें ताकि प्रत्येक जो स्टेप है वो आपको अच्छे से समझ में आ सके। अब इसके बाद में हम यहाँ हम यहाँ पर कोकोनट पाउडर ऐड कर देते हैं। आधा कप कोकोनट पाउडर लिया है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। आप जो नारियल होता है उसे भी कसकर आप यूज़ कर सकते हैं। साथ में ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, उन्हें भी हमने यहाँ ऐड कर दिया है और इन्हें अच्छे से हम मिला लेंगे। अच्छे से ड्राई फ्रूट्स और नारियल मावे में मिल जाने चाहिए। और इस दौरान आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें, मीडियम से एकदम लो करना है आपको। और इसके बाद में जब ये अच्छे से मिल जाएंगे उसके बाद में हम इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी गरम गरम में हम यहाँ sugar है उसे नहीं मिलाएंगे। अगर हम चीनी गरम में मिला देंगे तो ये हलवा जैसा हो जाएगा, जो भरने में हमें प्रॉब्लम आएगी, तो इसलिए हम इसे ठंडा होने देंगे। तो अभी हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। यहाँ हम एक बाउल में सारे के सारे ये जो Mawa है और ड्राई फ्रूट्स इन्हें ऐड कर देते हैं और अच्छे से ठंडा होने देंगे।
जब ये बिल्कुल ठंडा होगा, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस करेंगे। जब तक हम ये ठंडा होता है, उसके बाद में gujiya के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। मैदा लिए हमने यहाँ दो कप और दो कप मैदा में हम यहाँ पर चुटकी भर नमक ऐड करेंगे। चुटकी भर नमक ही ऐड करना है, ज़्यादा नहीं करना है। इसके बाद में हम यहाँ पर एक चौथाई कप घी लेंगे। आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं और हाथ से अच्छे से इसे मस लेंगे। ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी इसमें खस्तापन आता है। तो पहले हम ये अच्छे से मोयन तैयार करेंगे। बहुत ही अच्छे से हमें मैदा को मसलना है और जो घी है इसमें अच्छे से मिल जाना चाहिए। बहुत ही आसानी से यह इस तरह से तैयार हो जाता है। और जब इसमें लड्डू सा बनने लगे, इस तरह से, इस तरह से बनने लगेगी, तब ये एकदम तैयार है। अब हम पानी लेंगे और हल्के हल्का इसे गूँथ लेंगे। हमें ज़्यादा इसमें गूँथना नहीं है, हल्का हल्का सा बस इसे इकट्ठा ही करना है। ये देखिए, हम इस तरह से इसे बना लेंगे। ज़्यादा हमने इसे मसला नहीं है, नहीं तो इसमें परतें तैयार नहीं होती हैं। अब हम इसे ढककर रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद में हम अपनी फिलिंग को भी देख लेते हैं जो हमने तैयार की थी। Mawa ठंडा हो गया है। अब मैं इसमें शुगर ऐड कर देती हूँ। पिसी हुई शुगर का यूज़ किया है हमने यहाँ, और इन्हें चम्मच से चला लेंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। अगर हम गरम गरम में ही डाल देते तो ये बहुत ही बेकार हो जाता। इधर मैदा भी तैयार है, एकदम सॉफ्ट है। और अब हम इसे पेड़े तोड़कर छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाएंगे। हमने इस तरह दो भागों में से बांट लिया है और अब इसका रोल बनाकर चाकू की सहायता से इसे काट लेंगे। आपको जितने बड़ी gujiya तैयार करनी है उस हिसाब से आप ये पेड़े तैयार कर सकते हैं। अब हम एक पेड़ा लेते हैं और इसे बेल लेते हैं।
मैदा का जो आटा है वो इस तरह से होना चाहिए कि इसे हमें ऑयल की भी ज़रूरत ना पड़े, ना सूखे आटे की ज़रूरत पड़े और ये अपने आप इस तरह से मिल जाए। इतना मोटा ही हमें ये तैयार करना है। अब हमने इसे पूरी बेल ली है। अब हम gujiya banane ka सांचा ले लेते हैं। मैं दो तरह से gujiya बनाना सिखाऊंगी, एक सांचे से और एक बिना सांचे के। अभी हम सांचे से तैयार करते हैं। इस तरह से सांचे के ऊपर हमने जो ये पूड़ी बेली थी इसे रख लेते हैं और अब इसमें फिलिंग ऐड कर देंगे। इसके बाद में हम इसके चारों तरफ पानी ऐड करेंगे। पानी लगाने से ये जब कढ़ाई में डालेंगे तो ये खुलेगी नहीं और ये अच्छे से मैदा आपस में चिपक जाएगी, इसलिए ही हम यहाँ पानी का यूज़ कर रहे हैं। आप दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से हम इसे बंद कर देते हैं। अच्छे से प्रेस कर लेंगे और फिर ये जो एक्स्ट्रा मैदा है उसे हम यहाँ हटा देते हैं और खोलकर इस तरह से ये हो जाएगी। देखिए कितनी अच्छी gujiya यहाँ तैयार हुई है। ये इस तरह से दिखाई देगी। अब हम बिना सांचे के भी gujiya तैयार करेंगे, इसमें हमें सांचे की कोई ज़रूरत नहीं होती है, हाथ से ही तैयार करेंगे। इस तरह से हमने एक पूड़ी बेली है और ये फिलिंग है इसको ऐड कर दिया है चारों तरफ। अब हम पानी लगा लेंगे ताकि कढ़ाई में जब हम तेल में डालें तो ये फटे नहीं। अब इस तरह से इसे बंद कर देते हैं और उंगलियों से अच्छे से प्रेस कर देंगे। इस तरह से प्रेस करने के बाद में अब हम इसे हाथ से थोड़ा सा पानी लगाने के बाद में डिज़ाइन देंगे। इस तरह से इसे गूंथना है और ये नया डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। इस तरह से हम सारी की सारी gujiya तैयार कर लेंगे। इधर हमने तेल को भी गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पर। गैस को हमें हाई नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पर ही हमें गैस को रखना है।
अब इसमें हम चेक कर लेते हैं और चेक करने के बाद में ही हम यहाँ पर gujiya एक एक करके ऐड करेंगे। एकदम सारी gujiya नहीं डालेंगे, तीन से चार gujiya ही हम यहाँ ऐड करेंगे। अगर ज़्यादा डाल देंगे तो अच्छे सेक नहीं पाएंगी। और मीडियम टू लो पर ही हम ये तलेंगे। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी ना तलें, ये बाहर से तल जाएंगी लेकिन अंदर से फिर कच्ची रह जाएंगी। इसलिए इस तरह से एक एक करके हम सारी gujiya ऐड कर देंगे। और मीडियम फ्लेम पर तल लेंगे। जब एक तरफ से सिक जाएंगी तो दूसरी तरफ से भी इन्हें हम सेक लेंगे। इस तरह से हम पलट देते हैं अभी इन्हें। बहुत ही अच्छी और खस्ता gujiya यहाँ तैयार होंगी। एक बार आप मेरे बनाए तरीके से ज़रूर बना कर देखें और वीडियो को प्लीज़ स्किप ना करें। कोई भी स्टेप अगर छूटता है तो आपकी Recipe ख़राब हो सकती है, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखें। ये देखिए एक तरफ से gujiya सिक गई हैं और एकदम फूली फूली तैयार हुई हैं। अब हम दूसरी तरफ से भी इन्हें सेक लेते हैं। Gujiya लगभग सिक चुकी हैं और हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस दौरान गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर दें जब gujiya आप कढ़ाई से बाहर निकाल लें। अब फिर से जो बाकी बची gujiya हैं उन्हें भी हम यहाँ सेक लेते हैं। एक एक करके बाकी बची सबको gujiya को हम यहाँ ऐड कर देते हैं। ये सारी की सारी हमने तल ली हैं और इन्हें प्लेट में निकाल लिया है। ये देखिए कितनी अच्छी gujiya बिना सांचे के हमने तैयार की हैं। अब हम इन्हें शुगर सिरप में ऐड करेंगे। तो यहाँ हम चाशनी तैयार करते हैं। सबसे पहले एक भगोना लेते हैं और उसमें एक कप चीनी ऐड कर देते हैं और साथ में आधा कप पानी ऐड कर देंगे। चीनी घुलने तक हम इन्हें पकाएंगे और लगभग आधा तार होगा उतना ही हमें इसे पकाना है। चम्मच की सहायता से अब हम इन्हें चला लेते हैं। चीनी अच्छे से घुल जानी चाहिए।
ये देखिए चीनी घुल गई है बिल्कुल, और इस तरह से शुगर सिरप तैयार हो गया है। हमें आधे तार की चाशनी ही तैयार करनी है। इसके बाद में अब हम ये gujiya हैं, इन्हें एक एक करके ऐड कर देते हैं और इस तरह से चम्मच से इनको ऊपर नीचे कर देंगे। सारी की सारी गुजियों को इस तरह से हम इस शुगर सिरप में ऐड कर देंगे और 10 मिनट तक इसके लिए छोड़ देंगे। और 10 मिनट बाद ही हम इन्हें निकालेंगे, जब तक कि पूरी की पूरी जो चाशनी होती है उसकी एक लेयर इन गुजियों पर हो जाए। बाकी बची गुजियाओं को भी हम इस तरह से कर लेंगे और इन्हें अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए gujiya एकदम रेडी है। ड्राई फ्रूट से मैंने इन्हें सजा दिया है और बहुत ही खस्ता जो gujiya है ये तैयार हुई है, बहुत ही टेस्टी मार्केट के जैसी। और आप एक बार मेरे बनाए तरीके से ज़रूर बना के देखें और वीडियो को पूरा देखें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।